dictation start होगा पांच सेकंड बाद। स्टार्ट। यह अत्यंत संतोष का विषय है कि गांव चौपाल की चर्चा तक में देश की एकता और सुरक्षा से जुड़े मुद्दे शामिल होते हैं। हर स्तर पर लोग अपनी अपेक्षाओं को अलग-अलग निर्धारित करने लगे हैं, मगर देश में बहस उन लोगों के मध्य भी होनी चाहिए जो गहन अध्ययनशील हैं, देश और उसके लोगों को समझते हैं, राजनीतिक विचारधाराओं या दलगत राजनीति से बंधे नहीं है। सजग और सतर्क नागरिक तथा सामान्य जन भी ऐसी चर्चा सुनना और देखना चाहेंगे जिनमें गांधी, नेहरू, आम्बेडकर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के सपनों की भारत का जिक्र हो, जिसमें राजेंद्र प्रसाद की संविधान का क्रियान्वयन करने वालों से की गई अपेक्षाओं पर बहस हो, जिनमें सामाजिक सौहार्द तथा पांथिक समरसता को बढ़ने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सर्वदलीय प्रयासों को नई ऊर्जा के साथ पुनर्जीवित करने पर सभी के मध्य सहमति बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ करने का उत्साह परिलक्षित हो। अगर देश में एक भी घटना अस्पृश्यता को लेकर घटती है या किसी को केवल ऊंच नीच जैसी दुर्भावना से अपमानित होना पड़ता है तो उसे रोकने की जिम्मेवारी से क्या कोई भी अपने को अलग कर सकता है? क्या आम चुनाव का यह समय गांधी और उनके शब्दों को याद करने का नहीं होना चाहिए? क्या सभी राजनीतिक दलों को साथ बैठकर यह विवेचन नहीं करना चाहिए कि गांधी के सपनों को साकार करने के लिए उन्होंने पिछले पाँच या पचहत्तर वर्षों में क्या किया? यह उन सभी दलों का उत्तरदायित्व बनता है, जो संसद में गांधी की प्रतिमा के पास बैठकर धरना देते या राजघाट जाकर अपनी तकलीफ गांधी जी को निवेदित करते हैं। कहीं भी और कभी भी समस्याओं के समाधान का सबसे सशक्त रास्ता निर्मल संवाद ही होता है। संवाद जब निस्वार्थ से आक्रांत हो जाता है, तब पूर्वाग्रह हावी हो जाते हैं। संवाद के हर पहलू को उसकी सफलता और विफलता के कारकों सहित महाभारत में देखा जा सकता है। वहाँ अनेक अवसरों पर सफलता भले न मिली हो, आपस में एक दूसरे पक्ष के विचारों, कुंठाओं और दुर्भावनाओं को जानने का अवसर अवश्य मिला होगा। भारत की सांस्कृतिक परंपरा में संवाद के अनेक अनुकरणीय प्रकरण बहुधा उद्धृत किए जाते हैं। उनकी छाया में राजनेताओं के सलाहकार उन्हें अपने विरोधियों से सम्मानपूर्वक संवाद स्थापित करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, जो जनसेवा में जीवन समर्पित करना चाहते और जनता के प्रतिनिधि बनना चाहते हैं। क्या उनको गांधी जी द्वारा 17 सितंबर 1925 का यंग इंडिया में लिखा यह वाक्य याद नहीं रखना चाहिए? मैं भारत को स्वतंत्र और बलवान बना देखना चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वह दुनिया के भले के लिए स्वेच्छापूर्वक अपनी पवित्र आहुति दे सके।
इसके लिए न केवल राजनीतिक दलों के स्तर पर सहमति बननी, बल्कि सभी को मिलकर राष्ट्रपति भी निर्मित करनी चाहिए। युवाओं को इस प्रकार की अपेक्षाओं पर चर्चा के लिए प्रेरित करना आवश्यक है। समाप्त। दोस्तों, इस dictation का Pdf फाइल अपने Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है।